नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको एक और बेहतरीन मेडिसिन carbo animalis के बारे में बताने जा रहा हूं। यहां पर आप मेरे हाथ में देखेंगे ये carbo animalis 200 पोटेंसी में है और खास करके इस मेडिसिन को हम 200 पोटेंसी में ही यूज़ करते हैं, क्योंकि इस मेडिसिन का जो काम है दोस्तों उसको सही तरीके से परफॉर्म करने के लिए बहुत आवश्यक है कि इसे 200 पोटेंसी में एक बार सुबह और एक बार शाम को लिया जाए। तो ये मेडिसिन इतनी ज़्यादा कारगर मेडिसिन है दोस्तों कि ये शरीर में जो गिल्टियाँ बन जाती है, जो ग्रंथियाँ बड़ी हो जाती है, सूज जाती है, कठोर हो जाती है, चाहे वो कठोर होकर के एक नॉर्मल सी मतलब जो बेनाइन ट्यूमर टाइप का होता वो हो, या वो बदल करके कैंसर की गठान बन गई हो, उसमें भी दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा मददगार होती है। देखिए दोस्तों, जब ग्रंथियों में किसी भी प्रकार की सूजन हो जाए, वो सूज करके वो ग्रंथि बड़ी हो जाए, बड़ी होने पर उसे छूने पर दर्द हो और साथ में वो ग्रंथि इतनी ज़्यादा कठोर प्रतीत हो जैसे कि कोई ट्यूमर हो, इतनी ज़्यादा कड़क यदि वो ग्रंथि लगे तो वहाँ पर दोस्तों उस ग्रंथि को नॉर्मल करने के लिए, उसके कड़कपन को खत्म करने के लिए, उसका जो साइज बढ़ गया है उसको वापस रिड्यूस करने के लिए carbo animalis दवा का होम्योपैथी में इस्तेमाल होता है। इसके रिजल्ट भी बहुत शानदार होते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को आ, बगल में जो है गिल्टियां सूज जाती है, ग्रंथियां बड़ी हो जाती है, कठोर हो जाती है, या बहुत सारे लोगों को गर्दन के अंदर गिल्टियां कठोर हो जाती है, बड़ी हो जाती है, छूने पर ऐसा लगता है जैसे पत्थर जैसी कड़क है, मोटी हो गई है, कठोर हो गई है, दर्द भी करती है। महिलाओं में आप देखेंगे तो ब्रेस्ट में कैंसर बन जाते हैं, ब्रेस्ट ट्यूमर हो जाते हैं, या पुरुषों में भी यदि लंग के कैंसर है, लंग्स के अंदर ये सारी गठानें पैदा हो रही है, वहाँ पर दोस्तों carbo animalis का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। बहुत सारे लोगों को आप देखेंगे तो जांघों पर जब वो छूते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कि बड़ी बड़ी गठानें हो जा रही हैं। तो इस प्रकार की यदि शरीर में कहीं पर गठान होती है, बड़ी होती है, छूने पर बहुत ज़्यादा कठोर लगती है, जैसे कि कोई पत्थर हो, जैसे कि कोई ट्यूमर हो, तो वहाँ पर carbo animalis का यूज़ करते हैं, चाहे वो नॉर्मल हो या वो कैंसर से बनी हुई गठान हो। दोस्तों महिलाओं में आप देखेंगे तो गर्भाशय के अंदर यदि कोई गठान हो रही हो, कठोरता आ रही हो, वहां पर भी इसका यूज किया जाता है। कई बार गर्भाशय का जो मुंह होता है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा कठोर हो जाता है, कड़क हो जाता है, वहां पर भी इसका यूज़ किया जाता है। ना केवल ग्रंथि बढ़ने में, बल्कि यदि शरीर में कहीं पर बहुत ज़्यादा कठोरता आ रही हो तो वहां पर उस कठोरता को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो कई बार कोई जख्म भरने के स्थान पर वो जख्म वहीं की वहीं पर कठोर हो जाता है, तो जब हम carbo animalis देना शुरू करते हैं तो वो जो कठोरता है वो धीरे धीरे खत्म होती है, वापस से उस जख्म को जो है ब्लड सर्कुलेशन सही तरीके से मिलने लगता है और वो जख्म फिर जो है दोस्तों धीरे धीरे करके वापस से भरना शुरू हो जाता है। तो कई बार आप देखेंगे तो अल्सर्स के केसेस में या गैंग्रीज के गैंग्रीन के केसेस में भी कार्बो एनिमेलिस का यूज़ किया जाता है। तो कार्बो एनिमेलिस को बताने का सबसे बड़ा उद्देश्य है दोस्तों, ये कैंसर के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने वाली दवा है। खास करके यदि ब्रेस्ट कैंसर हो रहा हो, यदि गले में कैंसर हो रहा हो, यदि दोस्तों गर्भाशय में कैंसर हो रहा हो, जांघों में दिक्कत हो, तो ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है। इसके अलावा पुरुषों में यदि प्रोस्टेट कैंसर है तो भी दूसरी दवाओं के साथ आप कार्बो एनिमेलिस का यूज़ दोस्तों कर सकते हैं। तो ये तो इसका सर्वाधिक उपयोग किया जाने वाला मैंने आपको एक तरीका बताया। इसके अलावा यदि दूसरी बात की जाए तो कार्बो एनिमेलिस को दोस्तों महिलाओं में यदि बहुत ज़्यादा कमजोरी आती हो तब भी यूज़ किया जाता है। ऐसी महिलाओं में जिनमें यदि बार बार मेंसेस बहुत जल्दी आ रहा हो, एक तय समय के पहले ही मेंसेस आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा समय तक रहते हैं और उसमें दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, तो ऐसी महिलाओं में जाहिर सी बात है कमजोरी आ जाएगी, परंतु जितनी ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है यदि उससे भी कई गुना कमजोरी लगे, ऐसा लगे जितना ब्लड गया है उसमें जितनी कमजोरी आना थी उससे बहुत ज़्यादा कमजोरी आ रही हो, तो वहाँ पर उस कमजोरी को दूर करने के लिए और इन शिकायतों को दूर करने के लिए भी कार्बो एनिमेलिस का दोस्तों उपयोग किया जाता है। इसका एक और प्रमुख उपयोग ये होता है कि यदि किसी व्यक्ति के जोड़ जो होते हैं, जॉइंट्स, यदि वो प्रॉपर तरीके से डेवलपमेंट उनका नहीं हुआ है तो वो जॉइंट कमजोर आ जा, रह जाते हैं। अब उन जॉइंट की कमजोरी में उन जॉइंट से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। जैसे यदि किसी व्यक्ति के जॉइंट कमजोर हैं तो आप देखेंगे तो कुछ लोग आपको ये शिकायत करते हुए मिलेंगे कि जब वो चलते हैं और थोड़ा भी उनका पाँव आड़ा तिरछा रखाया, थोड़ा सा गड्ढे में रखा है, तो उनको पाँव में मोच आ जाती है, तुरंत तुरंत ही एंकल जॉइंट जो है ट्विस्ट हो जाता है। तो यदि किसी व्यक्ति को ये शिकायत हो रही है कि सामान्य व्यक्ति की तुलना में बार बार जो है मोच आ रही है, तो इसका मतलब वो जॉइंट सही तरीके से उनका डेवलप नहीं हो पाया। तो ऐसी जगह पर यदि आप कार्बो एनिमेलिस का यूज़ करते हैं तो उस जॉइंट को दोस्तों मजबूती मिलती है। जॉइंट को मजबूत करने के लिए कार्बो एनिमेलिस का यूज़ किया जाता है। इसी प्रकार की शिकायत रहती है उन लोगों में जिनकी कमर की रीढ़ की हड्डी के जो मनके होते हैं, जो जोड़ होते हैं, यदि वहाँ सही तरीके से डेवलपमेंट नहीं हुआ तो ऐसे लोग जब भी थोड़ा बहुत भी सामान उठाएंगे उनकी कमर बहुत ज़्यादा दर्द करने लगेगी, रीढ़ की हड्डी में पीछे जो है दोस्तों दुखना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे जगह पर भी कार्बो एनिमेलिस का यूज़ करके रीढ़ की हड्डी को ताकत दी जाती है, जॉइंट को डेवलप किया जाता है ताकि वहाँ पर उन लोगों के अंदर की कार्य क्षमता बेहतर हो सके, उनकी कैपेसिटी बढ़े और फिर उनको वजन उठाने में उतनी दिक्कत का सामना करना नहीं पड़ता। इसी चीज़ के अलावा कार्बो एनिमेलिस का यूज़ स्किन के केसेस में भी दोस्तों बहुत ज़्यादा किया जाता है, खासकर पिंपल्स में या रेसेस में। परंतु एक बात का ध्यान रखना पड़ता है कि यदि पिंपल्स से या शरीर में कहीं पर भी रेसेस हो रहे हैं, इरप्शंस हो रहे हैं, उनका कलर यदि आपको कॉपर कलर का दिखता है, तांबे कलर के वो इरप्शंस दिखते हैं, तो वहां पर आपको दोस्तों कार्बो एनिमेलिस के यूज से बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। चाहे वो आप उनको नाम दे दीजिए, एक्ने वल्गेरिस के केसेस में ऐसा देखने को मिल रहा हो, एक्ने रोजेसिया में यदि आपको तांबे के कलर से, मतलब ऐसा ये नहीं कि बिल्कुल आपको एकदम कॉपर कलर का ही दिखेगा, परंतु यदि आप देखेंगे तो आपको कॉपर कलर की हल्की सी शेड दिखाई देगी, हल्का सा आपको थोड़ा सा आ, कहते हैं ना कलर डिस्कलरेशन हो गया, तो यदि रेड कलर के भी पिंपल्स है उसमें भी यदि आपको हल्का हल्का कॉपर कलर देखने को मिल रहा है तो वहां पर आप carbo animalis का यूज कर सकते हैं। बहुत ही तेजी से ये पिंपल्स को भी ठीक करते हैं, खासकर ऐसे पिंपल्स जो छूने पर कड़क लगते हैं परंतु उसके अंदर किसी प्रकार का पस नहीं पड़ता। देखिए दोस्तों, जब भी कहीं पर कोई चीज़ आकार में बढ़ रही है, उसके अंदर पस है, तो जब वो पस निकलता है तो वो चीज़ बढ़ी हुई वापस नॉर्मल हो जाती, सिकुड़ जाती। परंतु यदि बिना किसी पस के ही कोई चीज़ बढ़ रही हो, जैसे पिंपल बढ़ गया, कड़क हो गया, कठोर हो गया, तो वहां पर आप carbo animalis का यूज करेंगे। carbo animalis को डाइजेशन को सुधारने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। यदि कोई व्यक्ति वीक डाइजेशन का शिकार है और उस व्यक्ति के पेट में उसको लगातार ऐसी फीलिंग आती है जैसे कि खालीपन सा महसूस हो रहा, पेट हमेशा खाली खाली लगता है, कुछ खाता है व्यक्ति उसके बाद भी उसको पेट हमेशा खाली लगता है, साथ में लगातार फ्लेटस जो है वो पास होता रहता है, गैसेस बनती रहती है, डाइजेशन कमजोर है, ऐसे व्यक्ति के डाइजेशन को ठीक करने के लिए भी आप carbo animalis का यूज दोस्तों कर सकते हैं। carbo animalis को यदि किसी व्यक्ति के हाथ पांव की उंगलियों में आपको ब्लूइश कलर दिख रहा है, यदि आप हाथ पांव की उंगलियों के अगले सिरे देखेंगे तो आपको यहाँ पर हल्का हल्का सा नीलापन दिखेगा, तो ये इस बात का संकेत है कि ब्लड का फ्लो जो है नॉर्मली उंगलियों के किनारे तक नहीं हो पा रहा। ऐसा उन लोगों में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है जो बहुत ज़्यादा ठंडे प्रदेशों में रहते हैं। ठंड बहुत ज़्यादा जब पड़ती है तो भी कई सारे लोगों में देखने को मिलता है, खासकर महिलाएं जो खून की कमी की शिकार होती है उनमें ये सब ज़्यादा देखने को मिलता है कि उंगलियों के अगले अगले जो सिरे होते हैं वो ठंड के समय में बहुत ज़्यादा नीले हो गए हैं, ब्लूइश हो गए हैं, पर्पल कलर के हो गए हैं। तो वहाँ पर दोस्तों ये माना जाता है कि ब्लड प्रॉपर तरीके से आगे के हिस्सों तक नहीं पहुँच रहा है। तो ऐसी कंडीशन में ब्लड को शरीर के हर एक कोने तक पहुंचाने के लिए carbo animalis का यूज करते हैं। शरीर में उष्णता, गर्मी उत्पन्न होती है और ब्लड का फ्लो नॉर्मल होता है। तो इन सब चीज़ों में आप carbo animalis का यूज़ कीजिए। साथ में जो मेन चीज़ है जो मैंने आपको बताया, आप किसी भी प्रकार के कैंसर में जहां पर आपको गठान बहुत ज़्यादा कठोर लग रही हो, छूने पर दर्द कर रही हो, वहां पर आप carbo animalis का यूज़ कीजिए। देने का तरीका सिंपल रखिएगा। carbo animalis 200 पोटेंसी में एक बार सुबह एक बार शाम, चार चार बूंद आप लिक्विड में ले लीजिएगा, चार बूंद सुबह चार बूंद शाम दीजिएगा, आपको बहुत ही बेहतर परिणाम मिलेंगे। उम्मीद करूंगा दोस्तों carbo animalis पर बना हुआ ये video आपको पसंद आएगा। video यदि पसंद आए और इसी प्रकार की आप दूसरी भी होम्योपैथिक दवाओं पर video देखना चाहते हैं तो हमारी चैनल से जुड़े रहिएगा। video को like कीजिएगा, चैनल को subscribe जरूर करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।